नमस्ते everyone, this is Sandeep and welcome to my channel only study by Sandeep Dhiman. आज हम डिस्कस करने वाले हैं NationalSymbols को। बहुत से ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो इसमें आपको नहीं आते होंगे, तो उनको आज हम डिस्कस करेंगे। उन बातों को डिस्कस करेंगे जो आपको शायद आज तक पता नहीं थी NationalSymbols के बारे में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे हम NationalSymbols में हमारे राष्ट्रीय गान की, ठीक है, नेशनल एंथम की। तो नेशनल एंथम जो है आपको पता होगा, जन गण मन, ये हमारा नेशनल एंथम है। इसको सबसे पहले 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था पहली बार। लिखा किसने है? रविंद्रनाथ टैगोर ने। यहाँ तक तो आपको बिल्कुल पता होगा, शायद ये आपको पता ना हो। 1912 में भारत भाग्य विधाता टाइटल के साथ ये छपा था तत्वबोधिनी में, ठीक है, तत्वबोधिनी पत्र में, पत्रिका में। अब इसका टाइटल जो है वो जनगण मन है और इसकी भाषा जो है बंगाली है, ठीक है, जो हम गाते हैं वो बंगाली भाषा में गाते हैं। आगे हम बात करें शांति निकेतन, रविंद्रनाथ टैगोर की बात हुई तो शांति निकेतन की बात करना ज़रूरी है। ये एक प्रकृतिवादी स्कूल था जिसे रविंद्रनाथ टैगोर ने चलाया था। और बात करें नोवेल, सबसे पहला नोवेल किसी इंडियन को मिला था तो वो थे रविंद्रनाथ टैगोर। कौन सी फील्ड में मिला था इनको? तो इनको मिला था लिटरेचर में, साहित्य में। आगे हम बात करते हैं 1919 में, ये भी शायद आपको पता ना हो, 1919 में जनगण मन को टैगोर ने ही इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था और इसको टाइटल दिया था the morning song of India, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इस बात को। आगे हम बात करते हैं, ये भी आपको पता होगा, बांग्लादेश का जो राष्ट्रीय गान है अमार सोनार बंगला, ये जो है ये भी लिखा है टैगोर ने। लेकिन शायद आपको ये पता ना हो कि श्रीलंका का जो राष्ट्रीय गान है उसमें हेल्पिंग हैंड की भूमिका निभाई थी रविंद्रनाथ टैगोर ने, ठीक है, उन्होंने हेल्प की थी इस एंथम को बनाने में। आगे हम बात करें तो ये शायद आपको पता नहीं होगा कि जो राष्ट्रीय गान है जनगण मन, उसमें 5 पद होते हैं, ठीक है, और 13 लाइंस को हम गाते हैं और इसको गाने में 52 सेकंड का टाइम लगता है, ठीक है। अब कई बार क्या होता है, सिर्फ एक धुन बजाई जाती है, जैसे शुरू और आखिर का कुछ बजाया जाता है और इसको लघु गान बोलते हैं, ठीक है। तो लघु गान के रूप में जब हम इसको गाते हैं तो इसमें 20 सेकंड का समय लगता है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। आगे हम बात करें तो अपनाया कब गया था इसको, तो 24 जनवरी 1950 को संविधान लागू होने से 2 दिन पहले, जब संविधान की अंतिम, संविधान सभा की अंतिम बैठक थी तो उसमें जनगण मन को अपना लिया गया और साथ में अपनाया गया था वंदे मातरम को राष्ट्रीय गीत के रूप में। और इसी दिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को पहला राष्ट्रपति भी चुन लिया गया था, ठीक है।
होप यहाँ तक आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी नेशनल एंथम के बारे में। अब बात करते हैं नेशनल सॉन्ग की, राष्ट्रीय गीत की। तो देखो, इसकी जो भाषा है वो संस्कृत है। गान की कौन सी थी? बंगाली थी, ठीक है। और बात करें तो इसमें कुछ बंगाली के शब्द भी हैं, राष्ट्रीय गान में भी कुछ संस्कृत के वर्ड्स हैं, ठीक है। अब इसको लिखा कि, किसे था, किसने था? इसको लिखा था बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, जिनको बंकिम चंद्र चटर्जी भी हम बोल देते हैं, तो कंफ्यूज मत करिएगा कि चट्टोपाध्याय है या चटर्जी है, ठीक है। यहाँ पर लिखा भी है मैंने। बंकिम चंद्र चटर्जी ने 1882 में आनंद मठ नामक एक उपन्यास लिखा था, जिसमें वंदे मातरम को भी लिखा गया था, ठीक है। तो आ, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से आता है कि सन्यासी विद्रोह का या फिर आनंद मठ में किस विद्रोह का वर्णन किया गया है, या सन्यासी विद्रोह का वर्णन किस उपन्यास में किया गया है? तो आनंद मठ में चटर्जी ने सन्यासी विद्रोह का वर्णन किया है। इसको पहली बार कब गा, गाया गया था? तो इसको पहली बार गा, गाया गया था अठारह सौ छियानवे में। अब गाया किसने था? इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, तो इसको गाया था रविंद्रनाथ टैगोर ने, ठीक है। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, इसको रविंद्रनाथ टैगोर ने गाया था, ना कि चटर्जी ने। अब इसको टाइम कितना लगता है? तो इसको गाने में टाइम लगता है 65 सेकेंड या एक मिनट पाँच सेकेंड लगते हैं, ठीक है। इसका भी इंग्लिश ट्रांसलेशन हुआ था, तो इसको ट्रांसलेट किया था अरविंदो घोष ने, तो इसको भी ध्यान में रखना है, बंकिम चंद्र चटर्जी ने नहीं किया था। जो राष्ट्रीय गान था उसको किसने किया था? उसको रविंद्रनाथ टैगोर ने ही लिखा था और उसको खुद ही उन्होंने ट्रांसलेट किया था इंग्लिश में। आगे हम बात करते हैं हमारे नेशनल कैलेंडर की, तो जिसको राष्ट्रीय पंचांग बोलते हैं। तो देखो, जो हमारे घर में लगे रहते हैं जनवरी फरवरी जो लिखा होता है, उस, उस कैलेंडर को बोलते हैं ग्रेगोरियन कैलेंडर। लेकिन जो हमारा राष्ट्रीय पंचांग है या हमारा नेशनल कैलेंडर जो है वो कनिष्क थे, कुषाण राजा, कश्मीर के राजा थे ये। 78 एडी में इन्होंने शक संवत चला, चलाया था। इसी को हमने राष्ट्रीय कैलेंडर के रूप में अपनाया है। इस पे पहला दिन कौन सा होता है? तो पहला दिन होता है 22 मार्च, क्योंकि 22 मार-, मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को ही इसे अपनाया गया था, ठीक है। अगर हम बात करें कि आ, ये तो मैंने आपको बता दिया कि पहला दिन जो है 22 मार्च होता है, लेकिन अगर लीप का ईयर हो तो 21 मार्च पहला आ, दिन होगा। और इसमें महीना भी आपने ध्यान में रखना है, पहला महीना होता है चैत्र और आखिरी होता है फाल्गुन। आगे बात करते हैं हम तिरंगे की, राष्ट्रीय ध्वज की। तो राष्ट्रीय ध्वज जो है, पहले तो देखो कंफ्यूजन हो जाती है, वैसे तो सिंपल सी चीज़ है कि किसी देश की स्वतंत्रता का प्रतीक है, लेकिन जब एग्जाम में आता है ऑप्शन दिए होते हैं स्वतंत्रता का प्रतीक है या प्रभुसत्ता का, तो most of the people they take प्रभुसत्ता का, ठीक है। तो ध्यान में रखना है आपने, स्वतंत्रता का प्रतीक होता है।
बात करते हैं हम आगे, इसमें रंग कितने होते हैं? तो इसमें रंग चार होते हैं, तीन नहीं होते। तीन तो पट्टियों में होते हैं और एक चक्र में होता है। चक्र का नेवी ब्लू कलर है, ठीक है। और अपनाया कब गया था? तो तिरंगे को अपनाया गया था 22 जुलाई 1947 को। देखो झंडा जो है वो पहले चाहिए था ना, जब आज आज़ाद होना था उस दिन झंडा तो चाहिए था ना, तो इसको पहले ही ले लिया गया था, ध्यान में रखिएगा। बात करते हैं इसके डिज़ाइनर कौन थे। इसके डिज़ाइनर थे पिंगले वेंकैया, ठीक है, ध्यान में रखना इस चीज़ को, पिंगले वेंकैया। और झंडा समिति भी बनी थी, एक झंडा कमेटी जो थी, फ्लैग कमेटी, उसके अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। झंडे की लंबाई चौड़ाई का अनुपात या रेशो आपको पता होगी, तीन अनुपात दो, थ्री रेशो टू। बात करते हैं हम आगे राष्ट्रीय चिन्ह की। तो अगर हम राष्ट्रीय चिन्ह की बात करें तो पहले देखो राष्ट्रीय चिन्ह जो चिन्ह है उसमें चार शेर होते हैं। देखो उन्नीस सौ छियासठ तक जो था शेर बिना विवाद के हमारा राष्ट्रीय पशु था। उसके बाद छः साल तक ये विवाद के साथ रहा कि टाइगर शेर होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। उसके बाद उन्नीस सौ बहत्तर में टाइगर को हमारा राष्ट्रीय पशु बना दिया गया, ठीक है। आगे हम बात करते हैं अशोक चक्र के, सॉरी, ये जो चिन्ह है इसके नीचे अशोक चक्र है जिसके एक तरफ घोड़ा है और एक तरफ शेर है, ठीक है। जो ये शेर है इसमें क्या है, ये देखो एक मिनट पहले कुछ और बता देता हूँ मैं आपको। जो चार शेर हैं वो एक फुल ब्लूम लोटस के ऊपर हैं और जो एग्जाम्पल हैं फाउंटेन हेड ऑफ लाइफ और क्रिएटिव इंस्पिरेशन के, ठीक है। और इसके नीचे सत्यमेव जयते लिखा है, वो देवनागरी लिपि में लिखा है, ये भी आपको पता होगा। और ये शायद आपको ना पता हो, जो ऑफिशियल सील होती है प्रेसिडेंट की, स्टेट गवर्नमेंट की और सेंट्रल गवर्नमेंट की, वो हमारा नेशनल एम्बलम ही होता है, ठीक है। अब बात कर रहे थे हम घोड़े की, तो घोड़ा स्फूर्ति का प्रतीक है और चक्कर जो है वो दूसरी दू, चक्कर की दूसरी तरफ जो है वो बुल है, सांड है, जो कि ताकत या हार्ड वर्क का प्रतीक है। इसमें कुछ और भी हैं, आप इसके बारे में और ज़्यादा पढ़ सकते हैं। अब बात करें हम चक्कर के नीचे सत्यमेव जो लिखा है वो लिया गया है मुंडकोपनिषद से, ठीक है। और राष्ट्रीय चिन्ह अशोक स्तंभ से लिया गया है ये। और इसे अपनाया कब गया था? तो इसको 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। और एक चीज़ और है, देखो ये जो लाइन है, ये जो यहाँ पर सिर्फ हाथी और सॉरी घोड़ा और सांड ही नहीं है, इसमें लाइन भी है, हॉर्स भी है, एलिफेंट भी है, बुल भी है, ठीक है। ये चार डायरेक्शन में होते हैं और ये चारों डायरेक्शन के गार्डियन होते हैं, गार्ड्स होते हैं। गार्ड्स इस तरह से आप याद रख सकते हैं इनको। मतलब मतलब क्या है इनको चारों तरफ लगाने का, तो इसका मतलब ये है कि ये चारों तरफ के गार्डियन हैं, ठीक है। तो नॉर्थ साइड में लाइन है, साउथ में हॉर्स है, ईस्ट में एलिफेंट है और वेस्ट में बुल है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं नेशनल एनिमल की। नेशनल एनिमल कौन सा है हमारा? तो टाइगर है। उन्नीस सौ बहत्तर मैंने पहले ही डिस्कस कर लिया इसके बारे में। उन्नीस सौ बहत्तर से पहले शेर था और अब टाइगर है। 1973 में टाइगर प्रोजेक्ट लगा था, ये भी आपने ध्यान में रखना है। और टाइगर स्टेट जो है हमारा एमपी है। तो होपफुली आपको यहाँ से कुछ जानने को मिला होगा, आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you.